Bahut Bura Samay आ गया, काम कर रहे हैं, करते करते कुछ ऐसा गलती कर गए, कुछ ऐसा संयोग बन गए, कुछ ऐसी इमरजेंसीज आ गई कि सब कुछ रुक चुका है। इतना बुरा समय है कि नौकरी छूट गई है, या मान लिया business बंद हो गया है, या घर में बीमारी है तो वो जाने का नाम नहीं ले रही है। ऐसे वक्त में बहुत निराशा हो जाती है, मन करता है कि कुछ भी ना करें। इतना भी कई बारी हो जाता है कि जब कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा होता तो ये मन करता है कि इस जीवन को ही समाप्त कर लें। आप शायद समझ रहे होंगे कि मैं किस लेवल के बुरे वक्त की बात कर रहा हूँ। नमस्कार, मैं केवल एक बहुत ही कॉमन, एक बहुत ही आम समस्या के बारे में आपसे दोबारा बात करने आया हूँ कि जिस वक्त आप कोई काम कर रहे हैं, कोई business कर रहे हैं, कोई job कर रहे हैं या किसी प्रोफेशन में हैं, कुछ बातें ऐसी हो जाती हैं जीवन के अंदर, कुछ हमारे ही डिसीजंस कुछ ऐसे गलत हो जाते हैं कि करने तो हम बहुत अच्छा जाते हैं, लेकिन उसका रिजल्ट जो है ना वो बहुत नेगेटिव आ जाता है। शेयर बाज़ार में कुछ लोग काम करते हैं, ये सोच के करते हैं कि हम अपना एक सुखद जीवन बना लेंगे, एक बहुत अच्छा पैसा कमा लेंगे और वो पैसा कहीं हम लगा कर और आराम की ज़िंदगी बिताएंगे। लेकिन कुछ इकॉनमी, कुछ और रीजंस, कुछ आपके गलत डिसीजन, उस शेयर्स में नुकसान हो जाता है और वो इतना बड़ा नुकसान हो जाता है कि कर्ज़ा लेना पड़ता है और वो कर्ज़ा चुकाना भी है। और कई बारी कर्ज़ा चुकाने का इतना बड़ा प्रेशर होता है कि अपनी बुद्धि काम नहीं करती। उस वक्त मन में ये आता है कि मेरे पास जितने भी एसेट्स हैं, जितनी भी ऐसे प्रॉपर्टीज़, गोल्ड, एफडीज़ या मेरे पत्नी के पास जो कुछ है या मेरे पति के पास जो कुछ है, वो सब बेच दिया जाए और कर्ज़ा उतार दिया जाए। ऐसे वक्त में लोग अपने प्रॉपर्टीज़ बेच देते हैं, अपना घर बेचकर किराए पर चले जाते हैं ताकि वो कर्ज़ा उतार दें, और इसी उम्मीद में कि दोबारा हम इसी से कमा कर बाहर आएंगे और दोबारा अपने घर भी ले लेंगे और सारी चीज़ें ले लेंगे, पर वो ले नहीं पाते हैं। और जो है वो भी चला जाता है और जो बनाने की उम्मीद रखी होती है वो तो बनता नहीं, लेकिन जीवन बहुत बुरे हालातों में पहुंच जाता है। ये तो एक एग्जाम्पल है, ऐसे सैकड़ों एग्जाम्पल्स हैं जब जीवन के अंदर ऐसी कोई परिस्थितियां आ जाती हैं। मान लिया कि घर का कोई एक अर्निंग मेंबर जो पूरे घर को चला रहा होता है, किसी कारणवश बीमार हो गया या दुनिया छोड़ के चला गया या कोई और रीज़न है कि उसका ही मन बदल गया और वो छोड़ के चला गया, ऐसे वक्त में कुछ नहीं सूझता दूर दूर तक कि क्या किया जाए।
और इतनी परेशानी हो जाती है कि किसी से सलाह मांगे तो वो सलाह भी काम नहीं करती। मैं आपको ये सारी बातें इसलिए अच्छी तरह से कह पाऊँगा क्योंकि ये सब मेरे अपने जीवन पे भी बीता हुआ है। एक बारी नहीं, मैंने कई बार, कई बार कहने का मतलब है 8-10 बार अपने जीवन में ऐसा वक्त देखा हुआ है कि जब सारी की सारी चीज़ें मेरे फेवर में चलते चलते अचानक ही मुझके मेरे खिलाफ हो गई। बहुत बड़ी कमाई करते हुए भी ऐसा वक्त आया कि जब मेरे पास घर में खाने के लिए, बच्चों को पालने के लिए पैसे भी नहीं थे और ऐसे वक्त भी गुजारे जब मैंने अपना सब कुछ बेच दिया और उसके बाद भी कोई रास्ता समझ नहीं आ रहा था कि मैं अपने जीवन से कैसे निकलूं। कुछ लोगों ने मुझे कमेंट किया था ये कि जिसके ऊपर बीतती है वो जानता है। मैं उनके साथ उनको ये बता देना चाहता हूँ कि मैं बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ क्योंकि मेरे अपने ऊपर बीती हुई है और उसी से निकल कर उन्हीं सभी बातों को ध्यान में रखते हुए मैं आपको जो कुछ भी बताऊंगा वो 100% प्रैक्टिकल होगा, वो 100% मेरी तरफ से किया गया होगा और मैं बहुत बारी उभरा हूँ इन स्थितियों से। हर किसी के जीवन में उतार चढ़ाव आए होते हैं। आप वो चीज़ पकड़िए जो आपके साथ हो रही है या हो सकती है। बाकी क्या हुआ है ये सारी बातें आप जाने दीजिए ना, लेकिन काम की बातें पकड़ना बहुत आवश्यक होता है। मान लिया आपने सब कुछ अपना बेच दिया या कोई सारा वक्त खराब आ गया है, तो एक बात तो मानकर चलनी पड़ेगी कि आपका वक्त खराब है तो मैं रोऊंगा नहीं, मैं हिम्मत से मुकाबला करूंगा, मैं घबराऊंगा नहीं। मैं जब घबराऊंगा, मैं जब रोऊंगा, मैं जब लोगों के आगे अपने दुखड़े दो रोऊंगा तो उससे निकलने वाला कुछ भी नहीं। बुरा वक्त आपके साथ आया हुआ है, अब मान लीजिए ना उसको, अब कब तक उसको अपने साथ चिपटाए रखेंगे, अपने साथ लगाए रखेंगे? है तो है, बात खत्म हुई। अब इसका रोना रोना, रो लिया जितने रोना था, अफसोस मनाना था मना लिया। देखिए भाग्य का रोना रोना, मैं खुद एक एस्ट्रोलॉजर हूं और मैं इस बात को आपको बताना चाहता हूं कि मान लिया बुरा वक्त कोई आ गया है, आपके साथ नुकसान हो गए हैं, सिर्फ किस्मत का रोना रोना ठीक नहीं है। कोई ग्रह, कोई ऐसे संबंध ऐसे बन गए जिस करके आपका बुरा वक्त आ गया, ये दिया आपको भाग्य ने। अब इस भाग्य को क्या चीज़ संवारेगी? आपका कर्म। सिर्फ और सिर्फ आपने एक्ट करना है, आपने कर्म करना है। जो भाग्य ने आपको अगर बुरा वक्त दिया है, जो उपाय करने हैं, जो पूजा पाठ करनी है, कर लो ना, लेकिन चमत्कार की उम्मीद मत कीजिए। चमत्कार करेगा आपका कर्म। आपको अपना कर्म करना ही पड़ेगा। कर्म करोगे तो आप इससे बाहर निकल सकते हो। अब क्या करना है ऐसे वक्त?
मान लिया आप पर बहुत बड़ा कर्जा है, मैं अपनी पहली वीडियोस में भी कह चुका हूं कि इस कर्जे से बाहर निकलने का एक ही रास्ता है, और वो रास्ता ये है कि आपने अपनी इनकम को बढ़ाने के बारे में सोचना है। अगर आप अपनी इनकम को बढ़ाने के बारे में नहीं सोच सकते तो जो ये इतना बड़ा कर्जा आपने लिया हुआ है ये चुकेगा भी नहीं। कुछ जगह मैंने ये नोटिस किया है कि रास्ते तो बहुत पता हैं पर उन पर मैंने चलना नहीं है। इसलिए नहीं चलना है कि मेरे को लोगों की शर्म मार जा रही है। देखिए, अभी कोविड का जो समय आया, ऐसे समय में बहुत लोगों की नौकरियां छूटी और उसके बाद कंपनीज थी कुछ ऐसी जो डूबने की कगार पे थी। उनको एक बात नहीं पता लग गई कि कुछ काम ऐसे हैं जो घर में बैठ के भी और सस्ते में हो सकते हैं। इसलिए उन्होंने पूरे देश के अंदर वर्क फ्रॉम होम जो है उसके लिए उन्होंने अपने को ढाल लिया, अपनी कंपनीज को संभाल लिया, अपनी कंपनीज को चलाना शुरू कर दिया। अब ऐसे में क्या हुआ, जो बहुत सीनियर थे, जो बहुत एजुकेटेड लोग थे, जो इतने अच्छे एम्प्लॉयज़ थे, उनकी job चली गई और उन्हें अपने लेवल की दोबारा job नहीं मिल रही। दो दो साल, डेढ़ डेढ़ साल, एक एक साल से मैं देख रहा हूं कि कुछ बच्चे स्ट्रगल कर रहे हैं job के लिए और उन्हें job नहीं मिल रहा है। जो job उन्हें मिलती है वो job उनको अपने लेवल की नहीं लगती और जो job वो चाहते हैं वो job मिल ही नहीं रही, क्योंकि उस job पे ऑलरेडी कम सैलरी पर कोई दूसरा आ चुका है। अब ऐसे वक्त में पहली सलाह मेरी ये है कि आपको इस वक्त जैसी भी job मिल रही है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप अगर एक कंपनी में सीईओ लेवल के हैं तो वहाँ पर चपरासी लग जाएं, ऐसा नहीं। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि मान लिया आपका एक लाख रुपए की कमाई थी या पचास हज़ार की job थी या बीस हज़ार की job थी, पाँच सात हज़ार कम में मिल रही है, आप सबसे पहले उस job को ले लीजिए। क्यों? क्योंकि आपके नाक से ऊपर पानी हो चुका है, अब आपको जीने के लिए हाथ पांव मारने पड़ेंगे। एक बहुत पुरानी कहानी है जिसमें एक गुरु ने अपने चेलों को ये समझाने के लिए कि जीवन में जब ऐसा वक्त आ जाए कि कोई रास्ता ना सूझे तो क्या करना चाहिए, उन्होंने अपने चेले का जो सिर है वो पानी के अंदर डुबो दिया और पूरी शक्ति लगा दी कि वो बाहर ना आ पाए। चेले ने बहुत कोशिश करी बाहर निकलने की, लेकिन वो निकल नहीं पा रहा था। लेकिन जिस वक्त चेले को इस बात का एहसास हुआ कि मैंने अगर अपनी पूरी शक्ति नहीं लगाई तो मैं मर जाऊंगा। तब उसने अपने अंदर एक असीम शक्ति जो है उसका संचरण किया और इतना जोर लगाया कि अपने से कई गुना ज़्यादा शक्तिशाली अपने गुरु को पीछे धकेल के वो खड़ा हो गया। और तब उसके गुरु ने उसे ये बताया कि देखो, तुम्हारे में शक्ति नहीं थी लेकिन तुम्हारे प्रयासों में बहुत शक्ति थी, जिन्होंने मेरे जैसे शक्तिशाली व्यक्ति को भी धकेल दिया और तुमने अपनी जान बचा ली। क्या तुम अपने जीवन में ऐसी कोई स्थिति आ जाए तो इतनी शक्ति नहीं लगा पाओगे? आज लगा लो ऐसी शक्ति। आज आप अपने अंदर सब चीज़ों का जो भी आपके बंधन है उनको तोड़ के बाहर निकलने की कोशिश करो, अपने आप को किसी न किसी जगह पहुंचाने की कोशिश करो। मेरे को ऐसे कई केसेस पता हैं जिन पे एम बी एज़ और इवन ऐसे भी मैं लोगों को जानता हूं जिन्होंने विदेश में जाकर एम बी ए करी, बहुत बड़ी कंपनी में बहुत बड़े पोस्ट पे काम किया, लेकिन job नहीं थी तो उन्होंने सड़क पर खड़े होके कार्ट लगाई, यानी ठेला लगाया और खाने का काम शुरू करा। उनकी पत्नी ने उनका सहयोग दिया। कई लोग ऐसे थे जिन्हें बिल्कुल भी खाने के मामले में कुछ नहीं पता था, बहुत थोड़ी पूंजी थी, क्या किया जाए, तो उन्होंने किसी की सहायता लेकर, कोई कारीगर रखकर, कोई कुक रखकर उन्होंने ये काम शुरू करा और बहुत थोड़ी पूंजी में करा। कई लोगों ने इतनी सुंदर सुंदर कार्ट्स बनाई हैं, इतनी सुंदर सुंदर रेहड़ीज बनाई हैं, कई रोड साइड पर काम शुरू किया है। मैं ये नहीं कहता कि आप ये काम एकदम सब छोड़ के कर दो, अगर कर सकते हो तो ज़रूर करो। और इस चीज़ का उदाहरण देखो कि कई बड़े-बड़े पढ़े लिखे लोगों ने बहुत बड़ी-बड़ी खाने की कंपनीज फ्लोट कर दी हैं, जिसमें समोसा बनाने वाले हैं, चाय वाले हैं, जिसके अंदर पिज़्ज़ा बनाने वाले हैं और जिसके अंदर बिरयानी बनाने वाले लोग हैं। ये बहुत छोटे लेवल से, बहुत ही एक छोटे कमरे में शुरू करा का काम था और उन लोगों ने करा जिन्होंने बहुत पढ़ाई करी हुई थी, जिन्होंने एम बी एज़ वगैरह करी हुई थी, जो स्कॉलर रहे अपने टाइम में, लेकिन हालात ऐसे बने कि उनको ये वाला रास्ता लेना पड़ा और इसमें भी उन्होंने अपना दिमाग लगाया और स्ट्रगल करके आगे निकल गए। यानी मेरा सारा कहने का मतलब ये है कि आपने अपना पूरा जोर, पूरा जोश इस चीज़ में लगाना है कि आज मेरा बुरा वक्त आ गया है तो मैं रोना छोड़ दूं, मैं निकल जाऊं बस इससे, हर हालत से बाहर निकलना है मुझे। सबसे पहले आपको इस बात को मानना पड़ेगा कि अब तो बुरा वक्त आ ही गया है, अब किसी उम्मीद में मत बैठना। जो लोगों ने स्पेकुलेशन में, शेयर्स में या जुए में पैसा हारा है, वो अगर यही सोचते हैं कि हम इसी रास्ते से दोबारा कमा लेंगे, तो ये भी उनके जीवन की बहुत बड़ी कमी है, ये बहुत बड़ी गलती है। ये चीज़ें कभी भी आपको कोई भी कितना भी आश्वासन दे दे, आपको नहीं उबारेंगी। आपको आपका कर्म ही उबारेगा।
हाँ, शेयर्स के काम में मैं इतना ज़रूर कहना चाहता हूँ कि अगर आपको पूरी नॉलेज है और किसी से बाकायदा आपने ये सब कुछ समझा हुआ है और आप में इतनी स्किल है कि आप इकॉनमी, कंपनी की इकॉनमीज़ को रोज़ाना स्टडी कर सकें। ये सारी बातें मैं अंडरलाइन कह के बोल्ड लेटर्स में आपको कह रहा हूँ, जिस तरीके से मर्जी समझ लीजिए। जब तक इस शेयर्स के काम को आप पूरी तरह से नहीं समझ लेते या आप किसी की मेंटोरशिप में काम नहीं करते, तो बेहतर है कि अकेली किस्मत के सहारे पर ये काम मत कीजिए, क्योंकि ये एक दिन आपको ऐसे दो राहे पे खड़ा कर देगा कि आप कहीं भी जाने के लायक नहीं रहोगे और वो दोनों रास्ते आपको आगे से बंद नज़र आएंगे। कोई तीसरा नया रास्ता ही आपको बनाना पड़ेगा। इसलिए सीखो, अच्छी तरह से समझकर, स्टडी कर कर, हर कंपनी के बारे में स्टडी करके आप अगर शेयर्स का काम करते हो तो भी उतना ही काम करिए जिसमें आपको कर्जा ना उठाना पड़े, क्योंकि ये मार्केट जो है, ये मार्केट आपको अगर फ़ायदा दे सकती है तो नुकसान भी दे देती है। काम कीजिए, कोई भी काम कीजिए, ये मत सोचिए कि ये मेरे मतलब का नहीं है या ये मैं नहीं कर पाऊँगा। एक बहुत बड़ी चीज़ ये मैंने देखी है कि कुछ लोग बिना मतलब में इस बारे में हमेशा तर्क देते रहते हैं कि ये करूँगा तो ये हो जाएगा, आज मैं अगर ये काम कैसे करूँगा, कल तो मेरे को अगर job मिल गई तो ये सब कुछ बना बनाया मुझे बंद करना पड़ जाएगा। यानी हर चीज़ के लिए कोई ना कोई एक्सक्यूज़, एक्सक्यूज़ को छोड़ दीजिए आप तो। अब आपका सिर जो है पानी में उस हालात तक पहुंच चुका है कि सांस नहीं लोगे तो मर जाओगे। यानी अगर आपने इस वक्त एफर्ट नहीं किया, इस वक्त आपने सारी शक्ति लगाकर बाहर निकलने की कोशिश नहीं की, तो फिर नहीं उबर पाओगे। इसलिए लगा दो पूरा का पूरा जोर और आप इस स्थिति से बाहर आने की कोशिश करो। अब कई बारी ऐसा होता है कि आपकी business है, चलते चलते business बंद हो गया या कम होता जा रहा है और आपको नज़र आ रहा है कि अब मेरी business फेल होने की कगार में है, या आपके प्रोडक्ट्स बदल चुके हैं, वक्त बदल चुका है, लेकिन किसी कारणों से आपने अपने आप को नहीं बदला। बहुत से लोग आज भी मुझे ऐसे मिलते हैं जो ये कहते हैं जी कि हमें तो यूपीआई करना ही नहीं आता, हमें तो सिर्फ एक ही तरीका पता है कि जेब में हाथ डालो, पैसे निकालो और दे दो। और ढूंढने निकलोगे ना तो ऐसे लोग आपको अपने आसपास बहुत मिल जाएंगे, कईयों के तो घर में ही मिल जाएंगे। बहुत लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने आप को वक्त के साथ नहीं बदला है और आज वो जब मुसीबत में आते हैं तो उनको इस वक्त के साथ चलना ही नहीं आता। तो अपने आप को अपडेट भी कीजिए।
किसी भी उम्र में हो, मेरी उम्र में भी हो, तो अपडेट करना ज़रूरी है। मैं ये वीडियोस खुद बनाता हूँ, खुद एडिट करता हूँ, खुद इसे अपलोड करता हूँ और सारी की सारी जितनी भी टेक्नोलॉजी है उसमें मैं अपने आप को अपडेट रखता हूँ। मैं अपनी सारी जितनी भी कारगुजारियाँ हैं उनकी एक्सेल शीट बनाता हूँ और उनसे स्टडी करके आगे निकलता हूँ। कहने का मेरा ये मतलब यह है कि मैं बड़ी उम्र के लोगों को भी ये बात कहना चाहता हूँ और जो छोटी उम्र के लोग मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं उन्हें भी मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि अगर उनके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको इन चीज़ें जो बेसिक चीज़ें हो चुकी हैं आजकल की, उसके बारे में सिखाइए, उनको ये सारी चीज़ें आनी चाहिए। क्या होता है कि जब भी वक्त ख़राब आता है उस वक्त आपको कभी-कभी क्या अधिकतर ये टेक्नोलॉजी जो है ना ये ले जाती है आगे, और नहीं आती हो ना तो वो आपकी जंजीर बन जाती है, आपकी बेड़ियाँ बन जाती हैं और आप आगे नहीं बढ़ पाते हो। अब जो वक्त है उस वक्त के साथ अपने घर वालों को भी ढालिए, खुद भी आप इस मामले में अपने आप को अपडेट करते रहिए, हर नई टेक्नोलॉजी को सीखिए ताकि बुरा वक्त आए तो आप कोई ना कोई टेक्नोलॉजी का सहारा लेकर भी अपने जीवन में कुछ सुधार ले आएँ। बात मैं कर रहा था business की। business डाउन हो गया, आपके प्रोडक्ट्स जो हैं वो ऑब्सोलीट यानी पुराने हो गए, अब नए प्रोडक्ट आ गए। अपने प्रोडक्ट्स बदलिए, अपना business बदलिए, अपनी स्थान बदलिए, कुछ भी कीजिए, पर आपके दिमाग में 100% एक ही ख्याल होना चाहिए कि मैंने अपने business को संभालना है। मैं इस business में ऐसा क्या करूं कि जिस करके मेरी business बढ़ जाए। अब ऐसे वक्त में बहुत लोग ये कहते हैं कि काम बदलने के लिए पैसा चाहिए, काम बदलने के लिए हमारे को रिसोर्सेज चाहिए, काम बदलने के लिए हमारे को एक्सपर्ट्स चाहिए, लेकिन हमारे को कुछ नहीं पता, हमारे पास पैसा नहीं है। तो ज़रूरी है आपने वो ही काम करना है जिसमें पैसा लगता हो। आप जो काम कर रहे हैं उसको धीरे-धीरे इम्प्रूव कीजिए। अपने ही काम में आप अपनी जो इनकम आ रही है, आप सोच के चलिए कि ये इनकम जो है मेरी, इसका एक छोटा हिस्सा मुझे अपने व्यापार की डेवलपमेंट में, उसको आगे ले जाने में लगाना है। ये बाद में कर लेंगे, पहले मैं ये काम कर लूँ, वो वाली चीज़ें जो है ना वो business को रोक देंगी। ऐसे बहुत लोगों को जानता हूँ, ऐसे मैं बहुत संपन्न व्यापारियों को जानता हूँ जो मुझे ये कहते हैं कि सुबह जब हम उठते हैं तो एक समस्या इंतजार कर रही होती है रोजाना। मेरे साथ भी ऐसा होता है कि कोई ना कोई, कोई ना कोई समस्या इंतजार कर रही होती है और पूरा दिन लगकर हफ्ते में, दिन में, महीने में उस समस्या का हल ढूंढा जाता है, उस समस्या को ख़त्म किया जाता है।
और नई समस्या का इंतज़ार किया जाता है और वो अगले दिन तैयार मिलती है। तो समस्याएं तो आती ही रहेंगी। इन समस्याओं को हल कीजिए, इन समस्याओं से भागिए नहीं। आप ये सोच के चलिए कि आज जीवन में जब मैं सो के उठूंगा, कल उठूंगा, परसों उठूंगा, एक समस्या तो मिलनी है, ये रूटीन है। अब मैं इस समस्या का डट के मुकाबला करके और निकल जाऊंगा, भागूंगा नहीं। जब ये वाली नेचर, ये वाली प्रवृत्ति आप में आ जाएगी तो बुरा वक्त आएगा ज़रूर, उसे आप रोक नहीं सकते, लेकिन उसको आप कंट्रोल कर लोगे, उससे बाहर निकल जाओगे। जितने भी बड़े संपन्न लोग हैं जिनके व्यापार बहुत बड़े लेवल पे चल रहे हैं, इन सब के साथ ऐसे बुरे वक्त ज़रूर आते हैं कि जब उन्हें सारे रास्ते बंद नज़र आते हैं, लेकिन फिर भी वो स्ट्रगल करके, कोशिश करके उससे निकल जाते हैं। मेरी पूरी वीडियो का जो सार था वो यही था कि आप में अपने में इतनी शक्ति होनी चाहिए, या पैदा कर लो, सलाह ले लो, मदद ले लो, कोई भी रास्ता निकालो इस बुरे वक्त में, सिवाय स्ट्रगल करके, सिवाय संघर्ष करके, सिवाय अपनी पूरी बुद्धि का इस्तेमाल करें, और कोई रास्ता नहीं है जब आप निकल सको। अकेले किस्मत के सहारे पर माथे पे हाथ रखकर बैठने की बजाय मेरा जो एक पेट डायलॉग है कि उठो, निकलो और काम की तलाश करो। ये कहने का सारा तात्पर्य ये है कि आप अपने अंदर शक्ति पैदा करो और सोचो कि आज मैंने क्या करना है जिससे मैं अपने में सुधार ला सकता हूँ। आपकी कोई एक कोशिश आपको सच में दोबारा सक्सेस दे देगी, पर करने की ज़रूरत है। करेंगे ना?